तो गैस मेरा नाम है रायान आज की वीडियो में 125cc की डर्ट बाइक लेने के लिए मैं जा रहा हूँ आप लोगों को पता होगा मेरे पास एक छोटी सी 50cc की डर्ट बाइक है पर वो उतनी ज्यादा पावरफल नहीं थी तो आप में से बहुत सारे लोगों ने मेरे को 125cc की डर बड़ी है यार यह लोग हमारी मदद कर रहे हैं यह भाइक को घर लेके जानी के लिए एक ट्रॉली भी मैंने यहां पर बलवा लिया है ताकि यार ट्रॉली के अंदर मैं इसको लोड करके घर लेके जा सकूँ फाइनली गाइस देख सकते हो घर के पास मैं पहुंच चुका लेते हैं ओके यहां पर उतर चुकी है तो आप यह हमारे गोडाउन का सीन है इसको मैं घर में भी नई लेके जा पारा था है क्यूंकि बाइक सच में बहुत जादा बड़ी भी थी काफी भारी वरकम भी थी तो अब यह जो मेटल का फ्रेम है इसको खोल लेते हैं फटा पड़ता है इसको जोड़ना बहुत ज्यादा एजी है और यह सामने का वील है वील का साइज देखो काफी ज्यादा बड़ा है और इसके उपर बटन तो देख वार कितने ज्यादा भायंकर है अब इसकी हैंडल यहां पर मैं फिट करने वाला हूं यह को खोल लिया मैंने य पूरा एसेंबल कर लिया पूरा जोड़ने के बाद हमारी बाइक का जो लुक है इस तरीके का नजर आ रहा है बाइक आपको थोड़ी सी खाली खाली नजर आएगी क्यूंकि इसकी उपर यहां पर यहां पर और सामने के जो मटगाट पर बहुत सारे स्टिकर्स आता है अक् बाइक को देखाना सच में शौक हो गया था पूरी तरीके से क्यूंकि यह बाइक सच में आर काफी जादा बड़े सा इसके बाकी इसके उपर देख सेकती हो पनी वगेरा है मैं अभी तक नहीं अटाया है फटा फट से यह पनी को हटाते हैं यहां से तो इसके अंदर क्या- पर तरीके से स्टेंट नहीं कर रही थी पर यह बाइक का साइज और इसकी पावर देख कर गाई सच बतारों आप शौक होने वालो तो शुरुआत करते हैं सामने से दिखाता हूं मैं यह बाइक के अंदर क्या-क्या स्पेशल चीजें दी गई है सबसे पहले यह एक डर्ट मोटो क्रोस बाइक होने के कारण सामने के सस्पेंशन देख सेक्ते हो काफी जादा बड़े साइस के दिये गए सामने का वील आप देख सेक्ते हो कि इसकी उपर यह जो बटन है या फिर इसकी उपर जो ग्रिप दी गई है बहुत ही जादा खतरनाक है मैंने तो आज तक इत एकदम बावाल लग रही है नीचे की तरफ इंजन प्रोटेक्शन कवर भी दिया गया है और यह प्लास्टिक का नहीं है इस कंप्लीटली मेटल का दिया गया है यह इंजन अगर आप देखोगे बिल्कुल आपको स्प्लेंडर के इंजन जैसा ही दिखाई देता है पर यह 125 cc का इंजन है इसके अंदर गेर डालने का तरीका है ना वह बहुत ही अलग है यह मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा उससे पहले यहां से आप इसके पेट्रोल को अनॉफ कर सकते हो बिल्कुल स्प्लेंडर जैसा ही सिस्टम यहां पे देखने को मिलेगा यह कंप्ली इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत जादा सॉलिड है बाकी एक बर मैं इसकी उपर आपको बैटके भी दिखा देता हूं हैंडल देखो गई इतनी जादा चोड़ी दी गई है और आप इसको बहुत ही कंफरड़ी चला सकते हो यहां पे इंजन किल स्विच दिया गया है यहा पे फुट्रेस्ट है पीछे फुट्रेस्ट दिया गया है तो पीछे पिलियन के लिए सीट जो है थोड़ी सी छोटी है बाकी आज इसके उपर हम लोग दो जने बैटके चलाने वाले देखें दो जनों को बिठाने के बाद यह चल पाती है या नहीं अब इसका बहुत नंबर आप देख सेकते हो 90 x 100 1449 M का पीछे का वील दिया गया है वील की क्वालिटी बहुत ज्यादा कमाल की है इस तरफ आप देख लो यहाँ पे इसके एक्जॉस्ट के उपर इस तरीके का कवर भी दिया गया है ताकि आपके पैर वगेरा जले नहीं यहाँ पे इसके अं सुनना गाइस आप खुद परेशान जाओगे 125 cc के अंदर मैंने इतना जादा लाउड एक्जॉस्ट कोई भी बाइक के अंदर नहीं देखा है यह इसकी इगनिशन की है दो की मिलते है इसके साथ यहाँ पर लगाना पड़ता है कि अब यह ओन हो चुकी है तो चलो एक बर इसको स्टार्ट करके भी मैं आपको बताओंगा उससे पहले इसकी हाइट आप देख लो बहुत जादा हाइट है यह बाइक की अगर मैं इसके फूट्रस के उपर पहर रखूंगा तो देखो यहाँ तक मेरे पहर आते हैं तो इसको स्टार्ट करते हैं गईस वो माई गॉड इसकी आवाज तो तुनार बिल्कुल बुलेट में जैसी आवाज आती है वैसी आवाज आ रही है कहीं लोग ने बुलेट वाला इंजन तो इसके अंदर नहीं लगा दिया है जैसे ही यहां पे माँ थोड़ों दे रहा हूं भाई यह तो पटाके मारने लग रही है और इसके अंदर से तो फ्लेम भी निकल रहा है यार मैंने बिल्कुल भी नहीं सुच थे कि इसके अंदर से फ्लेम भी निकलेगा इस तरीके का मौसा आ गया इसके आवाज सुनके पावर इसके अंदर बहुत खतरनाक है गाईस यह बाइक को चलाने में बहुत जादा पावर्फुल हो जाती है जैसे आप थोटल देते हो नार सामने से उठके खड़ी हो जाती है तेखो गई जिसको मैं तॉप स्पीड में चलाने वाला हूँ यह रोड के उपर आप यहां पे मैंने फोर्थ गेर भी लगा दिया है आवास आप मैं ओफ रोड में पहुंच चुका हूँ यहां पे देगो मिटी में चला रहा हूँ मिटी में तो भाई यह एकदब गजब कर देती है मिटी में बहुत स्पीड से चल सकती है अपे लिटरली आप देख सित्यों कितने बड़े बड़े पत्थर बढ़े है नॉर्मल वा इसको पच्चास साड की स्पीड में चला के देखा है वो भी बिना फिसले आप कराते हैं यह बाईक के साथ बर्न आउट और गाईज जीरो स्किड भी करानी की पूरी कोशिश करूंगा अक्शुले में को स्टैंट वंट करना आता नहीं है इस दिको बाईक की उपर से में इतना ज्यादा पावर था कि मैंने सिर्फ यहां पे हाफ थर्टल दिया है बाईक इस तरीके से गोल गूम रही थी और देखो और कितनी जादा मिट्टी भी पेक रही थी क्यूंकि पीछे के वील के अंदर बहुत खतरनाक सी ग्रिप है इस वजे से इसको ऑफ रोड में चल इनके इंदर चला के देखते हैं क्या हमारी 125cc डर्ट बाईक चल पाईगी या फिर नहीं नॉर्मल बाईक को आप यह कीचड में चलोगे ना वो बिल्कुल भी नहीं चलेगी मैंने एक बर ट्राई कर के देखा था तो आब इसको चलाने वाला हो मैं फीक ठाक तरीके से तो यहां पे देखो इस एकदम दलदल वाला कीचड है पीछे के वील के उपर और सामने के वील के उपर बटन्स कॉफी बड़े बड़े होनी के कारण यह कीचड में बहुत परफेक्टली चल रही थी यहां तक कि मैंने इसको बहुत ही गहरे पानी में भी चला के देखा है जै बाइक तारीफ के लाएक है मैंने बिल्कुल भी नहीं सुचे थे कि यह 125cc की डर्ट बाइक इतनी जादा पावरफुल निकलेगी तो मैंने यह बाइक को डबल भी चला के देखा है जैसे कि पीछे मेरा भाई बैटा हुआ है पीछे डबल चलाने में भी यह बाइक को बहु बहुत ही यूनिक है बहुत ही अट्रैक्टिव बाइक है 125cc डर्ट बाइक को मैंने काफी भयंकर तरीके से टेस्ट करके देखा है जैसे कि यहाँ पे इसकी हालत आप देख सेकते हो बहुत जादा इसको कीछड में चलाया मैंने पत्थरों में चलाया घास में चलाया हर एक इसको बहुत ही खतरनाक तरीके से मैंने टेस्ट करके देख लिया है मेरेको यह बाइक बहुत ही जादा कमाल की लगी जितना रोड पे स्पीड भाग सकती है ऑफ रोड में भी उससे भी ज़्यादा स्पीड भाग रही थी यार वैसे आपको पताओगा मेरे पास बहुत ही RC Cars है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओं ये 125cc डिर्ट बाइक के साथ मैं कौन सी बाइक की रेस करा हूं फटावट से कमेंट करो गाई ये बाइक को मैंने edgeauto.in से खरीदा था लिंक मैंने नीचे दिस्क्रिप्शन में दे दिया है उनका इंस्ट्रग्राम का भी लिंक दे दिया है उनका फोन नंबर भी मैं नीचे दिस्क्रिप्शन में दे दिया है इस वहां से जाकर आप इनको कॉल करके ये बाइक खरीच सकते ह चलो गैस अभी मैं देने वाला हूँ शाउट आउट पहला नाम है श्रेष्ट, करन, जक्वान, रुशब, कुश्विंदर, अधित्या, हुसेण, जग्दीश, जुनेद, कृष्णा, तैंक्यू दोस्तों इतने अचे कमेंट्स कर निकले कर दोस्तों आपको भी चाहिए झालो